Hello guys, welcome back to the channel मैं हूँ गवरांग और आज मैं आपको पाच ऐसी चीजों के बारे में बताऊंगा जो कि कुछ नहीं केवल अफवाहे है जी हाँ, आपको बताई गई ऐसी जूटी बाते जिनको आप आज भी सच मानते है जी हाँ, अगर आप भी जानना चाहते है कि आप कैसे उल्लू बनाए गए है तो इस वीडियो को इन तक देखिए So that you won't be उल्लू anymore And अगर आप भी ऐसी वीडियो को देखना पसंद करते है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर भी क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते है So, starting with number one Workers of Taj Mahal दिल्ली में मौजुद Taj Mahal दुनिया के साथ अजुमे में से एक है ये तो आप सभी जानते होंगे और उस समय के शेंशा शाजहा ने इस ताजमहाल को बनाया था और एक बात बहुत प्रचलित है इसके बारे में जो है कि शाजहा ने ताजमहाल बनाने वाले workers यानि ताजमहाल बनाने वाले कारागीरों के हाथ काट दिये थे ये तो आपने कभी न कभी किसी से सुना ही होगा लेकिन ये बात झूटी है क्यों Ask लग गया ना जी हा शाजहा ने इन कारागीरों के हाथ को काटा ही नहीं था बलकि ये बस एक अफवा है और कुछ नहीं जो कि आपको उल्लू बनाने के लिए फैलाई गई है आपको कभी न कभी कहा गया होगा कि दातों को हमेशा साफ रखो, सफेद रखो बहुत लोगों की मान्यता है कि दात जितने सफेद उतने हिल्दी और पीले दात वीक और खरा आप भी यही मानते होंगे लेकिन ये भी एक जूट है जी हाँ दातों का असली रंग प्योर सफेद नहीं होता बलकि थोड़ा सा यलोईश होता है दातों में मौझूद एनामल के कारण दात स्लाइटली यलो होते हैं और इस एनामल की कमी के कारण दात एकदम सफेद हो जाते हैं जो कि हेल्दी टीट्स का नहीं बलकि वीक टीट्स का साइन है नमब त्री चार्जिंग दा फोन ओवरनाइट आपने सुना होगा कि फोन को रात भर चार्जिंग नहीं लगाना चाहिए इससे इसकी बैटरी खराब हो जाती है कही न कही ये बात सच भी है लेकिन जूट भी आप सोच रहे होंगे मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ सो ओवरनाइट चार्जिंग इसलिए एवोड किया जाता है क्योंकि मैं इस दो से तीन घंटों में ही बैटरी फुल चार्ज हो जाती है और अगर फिर भी चार्जिंग चालू रह जाए तो बैटरी खराब हो जाती है ये सच है लेकिन पुराने जो मोबाइल फोन्स थे उनमें आप जितनी देर चार्जर कनेक्ट करते थे उतनी देर चार्जिंग चालू रहता था लेकिन आज कल के जो स्मार्टफोन्स है उनमें 100% चार्जिंग होने के बाद फोन अपने आप चार्जिंग बन कर देता है इसलिए उसे कोई दिक्कत नहीं होती आपके पास भी अगर स्मार्टफोन है और आप भी उसे ओवरनाइट चार्जिंग करना चाहते है तो आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है आप इसे चार्ज कर सकते है इसे कोई बैटरी खराब नहीं होगी नमबर फोर नेटवर्क बार्स क्या आप इन लाइन्स को जानते है ये लाइन्स आपने अपने मोबाइल स्क्रीन के उपर वाले कोने में कभी ना कभी देखी होगी सो इन्हें नेटवर्क बार्स कहते है या आपको पता है इसका काम क्या होता है आप कहेंगे कि जितनी ज्यादा बार्स उतना अच्छा नेटवर्क क्वालिटी है ना लेकिन नहीं मेरे दोज ये जूट है जी हाँ ये नेटवर्क अच्छा या बूरा क्वालिटी का है ये नमब फाइव, Most Venomous Creature So, दुनिया में कई लोगों का मानना है कि सापो का किंग, कोबरा दुनिया में सबसे जहरिला क्रियेचर है आप भी यही मानते होंगे लेकिन ये भी एक जूट है जी हाँ, किंग कोबरा से भी ज्यादा जहरिला क्रियेचर है जो कि दुनिया का सबसे जहरिला जानवर है जी हाँ, ये है Box Jellyfish दोस्तों ये जानवर जितना क्यूट दिखता है न उतना ही ये घातक है और आप भी ऐसे ऐनिमल से रिलेटेड कॉंटेंट देखना पसंद करते है तो उसे रिलेटेड वीडियो इस चैनल पे औरेड़ी है जिसकी लिंक में डिस्क्रिप्चन में दे दूंगा या फिर वीडियो के एंड होने के बाद आप एंड स्क्रीन से भी उन्हें देख सकते है So, King Cobra नहीं बलकि ये box jellyfish जिसकी पिक्चर आप स्क्रीन पर देख सकते है ये दुनिया का सबसे जहरीला जानवर है So, that's up for the video I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपको कितने जूटी बाते बताई गई है ये भी समझा गया होगा लेकिन आज आपको इसके पीछे की सच्चा ही पता चल गई So, वीडियो पसंद आया तो इसे like कीजिए, comment कीजिए and अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और अगर आगे भी आप ऐसी वीडियो को देखना चाहते है तो चैनल को subscribe कीजिए Thanks for watching